नमस्कार, मैं Raghav Jain और मेरे साथ मेरे सहयोगी।
Jagjit Singh.
अरे भाई इतना सैड क्यों है?
क्या बताऊं यार भाई, तुम्हें पता तो है इतने अच्छे अच्छे शॉट मारे कल हमने, मारे मयंक ने, इतने लंबे लंबे छक्के मारे, इतने थप्पड़ तक की तरह शॉट शॉट खेले हैं उन्होंने।
अरे भाई पांच ही छक्के मारे, फिर क्या हो गया?
अरे नहीं यार वो बात नहीं है, लेकिन मैच तो जीतना चाहिए था ना यार, ये गलत बात हो जाती है लास्ट में। मैं बहुत डिसअपॉइंट हूँ यार।
अरे यार हमारे एक्सपर्ट भी बड़े शांत बैठे, क्या हो गया एक्सपर्ट को?
आपको पता है सबसे ज़्यादा शतक बनाने वाली किंग्स इलेवन पंजाब है पूरे आईपीएल में।
अरे भाई आपको ये भी पता है कि बेंगलोर के बाद 200 रन बनाने के बाद भी हारने वाली टीम पंजाब है।
वो तो मैच में चलता रहता है, 200 बनाया, 250 बनाया, मैच जीतते हैं हारते हैं, वो चलता रहता है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है।
सबसे पहले तो ये बताइए जो कल का मैच था उसका एक्सपीरियंस कैसा रहा आपका?
एक्सपीरियंस अच्छा रहा यार, जब तक बैटिंग चल रही थी तब तक एक्सपीरियंस बहुत अच्छा था, लेकिन हाँ जब बॉलिंग हुई है तब थोड़ा थोड़ा लग रहा था कि हाँ स्टार्टिंग में जब विकेट मिला, मेरे को तो मेन खतरा था जॉस बटलर का, जो क्योंकि पहला ही मैच खेल रहे थे कल क्वारंटाइन के बाद, अपनी सीरीज़ के बाद क्वारंटाइन के बाद पहला ही मैच था जॉस बटलर का, तो उनको लग रहा था कि हाँ ठीक है वो अच्छा खेलेंगे, लेकिन जब जॉस बटलर का विकेट मिला है सबसे पहले तो मेरे को थोड़ा फील हो गया कि हाँ यार चल ठीक है, हम वापसी कर सकते हैं मैच में, कोई दिक्कत नहीं। मगर उसके बाद यार फिर तो धीरे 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 जैसे जैसे स्टीव Smith और संजू सैमसन के शॉट्स आए उसके बाद तो मतलब बस बेड़ा करके हो गया एक हिसाब से।
राहुल के बारे में क्या कहेंगे आप?
क्या शानदार बैटिंग की है राहुल और मयंक अग्रवाल ने, क्या बात है।
भाई एक मिनट, राहुल राहुल तेवतिया या राहुल KLRahul? भाई ये तो बता दो, वो राहुल गेम खेल रहा है माइंड के हमारे सर भाई राहुल बोल दिया है भाई, पूरा नाम बोलो, राहुल तेवतिया या KLRahul?
पहले आप राहुल तेवतिया के बारे में बताइए।
एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी,
उम्मीद थी वैसे कल जो स्टार्टिंग थी उनकी?
जैसे कि आपको पता ही है, नाइनटीन ओवर था वो, नाइनटीन ओवर, उससे पहले तिवतिया से बैट पर बॉल नहीं लग रही, बीट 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 हो ही जा रहा था। उस ओवर में तो तख्ता ही पलट, पलट दिया,
ये राजस्थान वाले गेम प्लान है राजस्थान वालों का, ये जानबूझ के ऐसे करते हैं, पहले थोड़ा वो ललचाते हैं, थोड़ा टहलाते हैं बैट को, फिर शॉट मारते हैं ये लोग।
मैं आपको बता दूं कि जो पंजाबी है ना वो बहुत जल्दी एक्साइटेड हो जाते हैं। इन्होंने देखा भाई 200 रन हो गया, अब तो भाई जीत पक्की है।
ये ऐसी बात नहीं है, ऐसी बात नहीं है, मैं डालने वाला नहीं था राघव, सच बताऊं मैंने अपने instagram अकाउंट पे डाल दिया था स्टेटस, we Punjab we did it, मैंने डाल दिया था स्टेटस।
हमारे जगजीत तो स्टेटस डालने वाले थे।
उसके बाद जब वो पांच छक्के पड़े हैं ना, सच बताऊं उस टाइम वो डिलीट करना पड़ा यार।
फिर डिलीट करना पड़ा।
यूवी पाजी ने भी कमेंट किया कि यार मेरी सांसें अटकी थी जब वो छः छक्के वाला रिकॉर्ड ना तोड़ दे, लेकिन चलो ऐसा नहीं हो पाया, लेकिन एक शानदार जो जीत देखने को मिली भाई वो तो
लाजवाब है यार। वैसे सच बताऊं भाई, मैं यहाँ पे ये नहीं बोलूँगा कि चलो डिसअपॉइंट तो हो है हूँ, क्योंकि पंजाब मेरी फेवरेट टीम है, किंग्स इलेवन पंजाब, मेरे को पूरी उम्मीदें हैं किंग्स इलेवन पंजाब से। मगर हाँ, मगर ये बात सही में है कि राजस्थान रॉयल का कल खेल जो है ना उन्होंने खेला है माशाल्लाह, extra ordinary player, extra ordinary cricket. मतलब क्रिकेट मैच अगर हम टी ट्वेंटी बोले ना तो टी ट्वेंटी का असली मज़ा वो कल ही आया, हमको देखने में मिला।
जो उसमें कमी थी ना वो आर्चर ने पूरी कर दी आके।
जोफ्रा आर्चर के भी हम लोग, हम ये आप बोल सकते हैं राहुल तेवतिया ने अच्छा खेला, लेकिन अगर जोफ्रा आर्चर ने जो आखिरी दो बॉलों में वो जो छक्के मारे ना आत, आते ही पहली ही बॉल पर, यार मुझे ऐसा क्यों लग रहा है जसवीर भाई के अभी प्लेयर ना वहाँ पे जाके दुबई में जाके मतलब होटल से सेट होके ही आते हैं वो लोग। हमने आते ही देखा है कल अगर हम स्टीव Smith की बात करें या मयंक अग्रवाल के, मयंक अग्रवाल ने पहली बॉल पे शॉट खेला, अच्छा शॉट खेला। उसके बाद जोफ्रा आर्चर आए हैं, बॉलर है, हालांकि वो गेंदबाज हैं, लेकिन पहली बॉल पे आते ही वो क्या शानदार सिक्स मारा है ना, मतलब ऐसा लगता है मतलब होटल से ही ना पूरा वो फिट होके सेट होके आते हैं कि ऐसा तो नहीं है कोचेज वहीं पे, वैसे तो बड़े बड़े होटल्स हैं दुबई में, हम जानते ही हैं, वहाँ पे शारजा में तो वहीं पे पिचेस बना रखी हैं, वहाँ पे प्रैक्टिस करके ही आते हैं ये बैटिंग की, ऐसा कुछ है
ये मेरे को लग रहा है विकेट का रोल है, सिर्फ विकेट का रोल है। ये ग्राउंड रोलर से नहीं बनी, ये रोड रोलर से विकेट बनाई गई है।
लगता ही है बिल्कुल ऐसे।
<laughs> जी बिल्कुल।
अच्छा जसवीर, आपसे जानता हूँ आप भी दुबई में खेले हैं, आपने भी काफ़ी क्रिकेट दुबई में खेला हुआ है। अगर साल 2007 की बात करें, यंग वर्ल्ड कप, हाँ 17 की, 2017 की, सॉरी बात करेंगे, 2017 की बात करें तो यूथ वर्ल्ड कप आप खेल के आए हैं, वहीं पे दुबई में खेला है। तो पिचेस का इसमें सारा सारा रोल पिचेस का ही है या फिर बैट का या कुछ इसमें कुछ और भी रोल है वहाँ पर, इसके बारे में हमें थोड़ा सा हमारे ऑडियंस को थोड़ा सा बताइए।
विकेट का भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल होता है। कभी कभी स्पिनर को मददगार विकेट होती है, कभी फास्ट बॉलर को मददगार विकेट होती है, कभी कभी बल्लेबाज के लिए मददगार विकेट होती है। बट इसमें एक चीज़ मैं ऐड करना चाहूँगा, जब हिटिंग होती है ना, हिटिंग में ये बैट है ना, जैसे कोई कोई प्लेयर हिटिंग में इस चीज़ को कटवा देता है, हिटिंग के लिए बैट का ये हिस्सा कटवा देता है। उस रीज़न ये है उसके पीछे कि उसके साथ कलाइयों में अच्छी पकड़ आती है।
रीजन उसके पीछे क्या रीजन है? ओके ओके, मतलब बैट, मतलब बैट का भी काफ़ी हम अहम रोल देख सकते हैं इस इस जगह के ऊपर कि, या फिर तो अगर आप जैसे आपने बोला पिचेस की आपने बात करी, कल हम सुनील भाई को भी सुन रहे थे, वो मैच में के दौरान बातचीत कर रहे थे कि सेम उनको लग रहा है कि जो दुबई की सड़कें हैं वो भी एकदम फ्लैट हैं, और पिचेस की बात करें तो पिचेस भी एकदम फ्लैट है। बिल्कुल, मतलब आपकी बात बिल्कुल सही है कि रोड रोलर से बनी लगती है मेरे को ये सारी पिचेस, क्योंकि अब इतना ज़्यादा खेल है। अगर हम बात करें पिछले मैच की बात करें, ये राजस्थान रॉयल्स के लिए अगर हम बात करें तो मेरे ख्याल से ये राजस्थान रॉयल्स का होम ग्राउंड बन गया है शारजा। पिछले मैच में भी 200 रन के करीब करीब उन्होंने रन मारे हैं, 200 सोलह, दो सौ सोलह चेन्नई के खिलाफ, बिल्कुल 216 और इस बार मतलब आईपीएल का सबसे ज़्यादा मतलब डिफेंडिंग अगर हम बात करें, सबसे हाईएस्ट स्कोर अगर डिफेंड करने की बात करें तो पहले भी राजस्थान रॉयल्स के नाम था, 217 रन उन्होंने डिफेंड किए थे, है ना, बनाए थे उस टाइम पे भी उन्होंने, और वो था दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ। और अभी इन्होंने किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ भी 200 रन चेज किए हैं। तो मतलब होम ग्राउंड बन गया एक हिसाब से राजस्थान का।
बहुत हो गई बैटिंग की बात यार, दो दो सौ रन खा ले फिर क्या होगा, बॉलर की बात भी तो करनी पड़ बनती है यार, ऐसे नहीं।
बॉलर्स
शामी इस समय पर्पल कैप होल्डर है तो उनकी बात भी कर लेते हैं, थोड़ा सा अपने एक्सपर्ट से जान लेते हैं उनके बारे में थोड़ा कि कल कहाँ पर बॉलर्स की मतलब क्या क्या ही बोलना, बॉलर्स की जो हालत, मतलब वो बेचारे आ रहे थे और बॉले बाहर बाहर, तो क्या कहेंगे इस पर?
कल की, कल के मैच के बारे में बात करें तो कल एनी वन बॉलर, कोई भी बॉलर, कोई भी नाम बॉलर का, मोहम्मद शमी, कॉटरेल, कोई भी, किसी को रिस्पेक्ट नहीं मिली। सबको मार ही पड़ी है, मार आती है जाती है, आती है जाती है, ले आओ ले आओ, <laughs> ऐसे ही हुआ है कल।
बिल्कुल बिल्कुल। कल यार जसवीर आपसे एक चीज़ और मैं जानना चाहूँगा, यहाँ पर KLRahul की मेरे ख्याल से जो कैप्टन वो पहली बार आखिर कप्तानी वैसे पहली बार तो नहीं कर रहे हैं, किंग्स इलेवन पंजाब के लिए वो पहली बार कप्तानी कर रहे हैं। तो जसवीर क्या कहीं हम देख सकते हैं, ये चीज़ देखते हैं कि जैसे शेल्डन कॉटरेल को सत्रहवां ओवर खिलाया गया कल राहुल की तरफ से, आपके जो स्पिनर है, जो आपके दरअसल रियल जो बॉलर हैं, आपके गेंदबाज हैं, उसको छोड़ के आप ग्लेन मैक्सवेल को ओवर दे रहे हैं। ग्लेन मैक्सवेल के तीन ओवर निकाल दिए, जबकि मुरुगन अश्विन है उनका सिर्फ एक ही ओवर निकाला, उनको बारह रन पड़े पहले ओवर में, जो नॉर्मल स्कोर है अगर हम बात करें आईपीएल में तो ऐसे इतने स्कोर रन पड़ते ही हैं, ठीक है। लेकिन उस टाइम पे आप मुरुगन अश्विन का ओवर नहीं निकलवा रहे हैं, वहाँ पे आप ग्लेन मैक्सवेल को ओवर करवा रहे हैं। फिर आपके जो शेल्डन कॉटरेल है वो डेप्थ बॉलर नहीं है, वो आ, मतलब उन्होंने कभी शायद गेंदबाजी इतनी करी नहीं है डेप्थ में। वहाँ पे जिम जिमी नीशम जो है आपके, वो एक डेप्थ बॉलर है, उनके ओवर आप पहले पूरे करवा रहे हैं, ठीक है। शेल्डन ओवर को शेल्डन कॉटरेल को आप लास्ट में ओवर दे रहे हैं, तो कहीं ना कहीं वहाँ पे भी फर्क पड़ा है, एक्सपीरियंस कम एक्सपीरियंस वहाँ पे देखने पड़े, जिस वजह से राहुल तेवतिया ने तो छक्के मारे हैं शेल्डन कॉटरेल को, जहाँ से मैच टर्न किया है।
जी बिल्कुल, मैं कहना चाहूँगा आपकी बात सही है, बिल्कुल कहीं ना कहीं कप्तानी में बिल्कुल थोड़ी सी कमी रह गई है। तो मैं
शायद ये कह सकते कि सरप्राइजिंग प्लेयर थे ना राहुल, क्योंकि राहुल से इतनी उम्मीदें नहीं थी जितनी उन्होंने दिखा दी, तो उनको लगा था कि भाई मैच अपने पाले में आ चुका है, अब हमारी ये बॉलर ही शायद संभाल लेंगे, लेकिन जो टर्निंग पॉइंट हुआ तो वो तो लाजवाब था।
नहीं, राहुल तेवतिया यार ऐसे हम नहीं कह सकते, राहुल तेवतिया एक अच्छे प्लेयर हैं, अच्छे खिलाड़ी हैं राहुल तेवतिया।
हम शुरुआत से बात करेंगे ना, शुरुआत कैसे उनकी शुरुआत थी और आखिरी जो तो बैटिंग में बहुत अंतर था। क्या कहेंगे?
जी बिल्कुल जी, डी वाई पाटिल जो टूर्नामेंट होता है इंडिया का सबसे बड़ा आईपीएल के बाद वही टूर्नामेंट होता है बॉम्बे में, उसमें भी उसने तिवतिया ने बिल्कुल अच्छा परफॉर्म किया है इसके का। और जैसे जगजीत जी ने कहा है कि मैक्सवेल को बॉलिंग कहीं ना कहीं वो मैक्सवेल की जगह मुरुगन अश्विन को देखना चाहिए क्योंकि आपके मेन बॉलर मुरुगन अश्विन है। और ऑफ़ स्पिनर मैक्सवेल को कभी भी पड़ सकती है क्योंकि ऑफ़ स्पिनर रडार में आ ही जाता है। बिल्कुल।
तो मतलब वही एक एक टर्निंग पॉइंट रहा है कल के लिए कि हम पंजाब की बात करें। वैसे कल ये भी बातें चल रही थी कि यहाँ पर क्रिस गेल को मौका दिया जा सकता है, छोटा ग्राउंड है, छोटा स्टेडियम। वैसे क्रिस गेल को आपको बता दूं कि क्रिस गेल को ऐसा कोई फ़र्क पड़ता नहीं है, चाहे ग्राउंड छोटा है चाहे बड़ा है, उनका काम है बाहर हिट करना, तो मार सकते हैं। मगर कल एक चीज़ देखी जा रही थी कहीं ना कहीं मैच से पहले, मैच के एंड पहले तक ये खबर आ रही थी कि शायद क्रिस गेल खेलेंगे, क्योंकि पिच पे हमें प्रैक्टिस करते भी दिखाई दे रहे थे क्रिस गेल। हालांकि मैक्सवेल, उनके ऊपर सवालिया निशान खड़ा हो रहा था क्योंकि उनके कलाई में कुछ चोट नज़र आ रही थी, बार बार वो उसके डॉक्टर्स चेक कर रहे थे उनको, मैक्सवेल प्रैक्टिस भी थोड़ा कम कर रहे थे, तो लग रहा था शायद मैक्सवेल की जगह पर या पूरन की जगह पर वहाँ पर क्रिस गेल खेल सकते हैं, कुछ चेंजेस देख सकते हैं। मगर फिर भी KLRahul ने वही टीम उतारी, अनिल कुंबले ने वही टीम उतारी जो पिछले मैच में उतारी। तो क्या क्या लगता है कि क्या वो फैसला सही था आपको लगता है यहाँ पे जसवीर?
जी बिल्कुल, मैं बात तो फिर वही कल भी दोहराया था क्योंकि गेल करते हैं सिर्फ ओपन, वो पाँच नंबर छः नंबर बैटिंग नहीं कर सकते गेल। वो क्योंकि मयंक अग्रवाल और KLRahul इतनी अच्छी ओपनिंग साझेदारी, आपने कल भी देखा डेढ़ सौ रन से ऊपर की साझेदारी। तो आप मेरे हिसाब से आप भी कोच होंगे किसी टीम के, तो आप भी ये फैसला गलती लेंगे। मैक्सवेल को ही चांस देगा क्योंकि नीचे बैटिंग मैक्सवेल ही अच्छी कर सकता है मेरे हिसाब से तो।
मगर राजस्थान की अगर हम बात करते हैं, कल राजस्थान ने भी कुछ इसी राजस्थान और Kings eleven Punjab same condition में थे कल। उन्होंने भी कल यशस्वी जायसवाल को बिठाया है, उसकी जगह पर अंकित राजपूत को मौका दिया। एक बैट्समैन की जगह आप एक गेंदबाज को लेके आ रहे हो, उसकी जगह पे चेंज करके आप जॉस बटलर को भी लेके आ रहे हो वहाँ पे अप में, तो कुछ ऐसा चेंज कर सकते थे आपके हिसाब से, या कुछ दोबारा उस चीज़ को थोड़ा कंटिन्यू किया जा सकता था, किसी अच्छे गेंदबाज की तरफ जाया जा सकता था, या कुछ और चेंजेस किए जा सकते थे वहाँ पे?
बटलर बटलर को खिलाया अच्छी बात है, बट वो आपका एक्सपीरियंस प्लेयर है बटलर, बट जायसवाल को मौका बहुत कम मिला है मेरे हिसाब से, उसको अभी मौका देना चाहिए था, बट कहीं ना कहीं आगे जाके मेरे को लग रहा है कम मौके मिलेंगे जायसवाल को।
तो बिल्कुल बिल्कुल यहाँ पे हम लोग अभी थोड़ी देर के लिए रुकते हैं, एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं। आज के मैच के बारे में डिस्कस हो गया, अब जो आज सॉरी माफ़ करिएगा जो मैच हो गया है उसके बारे में डिस्कशन हो चुकी है। कल का मैच अभी आने वाला है जसवीर, कल के मैच के बारे में क्या सोचते हैं? बिल्कुल मुंबई इंडियन और रॉयल चैलेंजर बेंगलोर के के बीच में मैच है, काफ़ी घमासान मैच है, तो इस मैच के बारे में हम ब्रेक के बाद बात करते हैं।
ब्रेक के बाद मिलते हैं, पर एक छोटी सी बात बता दूं कि कल जो पार्टनरशिप थी वो 183 रन की जो थी वो दूसरी आईपीएल की सबसे बड़ी पार्टनरशिप थी। तो और फैक्ट के साथ और मज़ेदार बातों के साथ फिर हाजिर होंगे छोटे से ब्रेक के बाद। तब तक के लिए देखते रहें IPL stroke.
तो ब्रेक के बाद फिर से आपका स्वागत है हमारे खास शो जिसका नाम है IPL Stroke.
तो बिल्कुल। राघव, आज वैसे ऑलमोस्ट हमारे जो पहरावा है उसके उससे लग ही रहा है कि हम लोग मुंबई को सपोर्ट कर रहे हैं सभी लोग। वहाँ देख लो भाई कहीं ब्लू टर्बन, शर्ट में भी थोड़ा थोड़ा ब्लू कलर, मैन इन ब्लू, यहाँ भी थोड़ा थोड़ा मैन इन ब्लू, और आप भी ऑलमोस्ट मैन इन ब्लू। यार रॉयल चैलेंजर बैंगलोर इतना भी बुरा नहीं खेले थे यार किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ, कोई तो साथ दे दो रॉयल चैलेंजर का बेंगलोर का साथ।
भाईजान मैं जाऊंगा आरसीबी के साथ, मैं अपने आइडियल के साथ जाऊंगा, विराट कोहली के साथ।
अच्छा क्या बात है, क्या बात है,
ओह, क्या बात है भाई।
ओह क्या बात, क्या बात है,
जी बिल्कुल, मेरे को लग रहा है इस बार आईपीएल आरसीबी ही जीतेगी।
भाई
ओ भाई क्या बोल रहा है, शायद 2020 है, कुछ भी हो सकता है।
कुछ भी हो सकता है, लेकिन राघव इस 2020 में जैसा लोगों ने सोचा था ना 2020 आएगा, वैसा 2020 आया नहीं है।
अच्छा
बहुत लोग गलतफहमियां दूर हुई हैं, कहीं ये ना हो इस बार भी कुछ ऐसा ना हो जाए आईपीएल के चक्कर में। वैसे सभी टीमें अच्छा खेल रही हैं और आज के मैच के बारे में हम लोग बात करते हैं, Mumbai Indians versus Royal Challengers Bangalore.
Jagjit, सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूंगा, मुंबई की तरफ है तो आपको आज कौन से प्लेयर से सबसे ज्यादा उम्मीदें रहेंगी?
भाई मेरे को उम्मीद है हमारे हिटमैन शर्मा से, सीधी सी बात है। शर्मा जी का छोरा बहुत मारता है, सीधी बात बताऊं तो शर्मा जी का छोरा हो गया। रोहित शर्मा की बात कर रहे हैं, रोहित मैन शर्मा पिछले मैच में अच्छी उन्होंने करी है, बल्लेबाजी करी है, अच्छे थोड़े अपने रंग दिखाए हैं। उसके बाद हम क्विंटन डिकॉक की तरफ चलते हैं, क्विंटन डिकॉक अच्छा खेले हैं, मनोज सॉरी तिवारी जी हैं, तिवारी है वो अच्छा खेल रहे हैं, और सूर्य कुमार यादव वो भी अच्छा है। मतलब टीम अगर टीम की अगर हम बात करते हैं, मुंबई इंडियंस के पास एक से बढ़कर एक प्लेयर है।
अरे भाई JIO का साथ है तो डरने की क्या बात है।
अरे बिल्कुल JIO के साथ तो डरने की क्या बात, बिल्कुल सही। पांड्या ब्रदर्स है, उसके बाद कैरन पोलार्ड है, वो, वो थोड़ा रंग में नजर नहीं आ रहे कैरन पोलार्ड अभी, लेकिन अच्छा खेलेंगे।
थोड़ा सा जगजीत रुको, मैं इनसे भी थोड़ा पूछ लूँ, आरसीबी वालों से भी थोड़ा जान लेते हैं कि आपको कौन से खिलाड़ियों से उम्मीद है आज?
सबसे पहले तो ओपनर्स की बात करें तो पार्टिकल मेरे को लेफ्टी बल्लेबाज जो बहुत ही टैलेंटेड बल्लेबाज है, और मैं उसको भी देखना चाहूँगा आज। एक मैच में अच्छे डेब्यू में अच्छा मैच खेला है वो, पचास रन बनाए हैं, ठीक है। तो उसके अलावा विराट कोहली सारी दुनिया का आइडियल है,
और हमारे 360 मैन को आप कैसे देखते हैं, यानी कि डिविलियर्स को कैसे देख रहे हैं आप?
वो तो आपको पता है क्रिकेट का भगवान है, थ्री सिक्सटी डिग्री।
क्या बात है, नहीं यार, 360 डिग्री तो है, लेकिन यहाँ पर भी 360 डिग्री तो मैं नहीं बोलूँगा, कम से कम मेरे ख्याल से 300 डिग्री तो हमारे हिटमैन शर्मा भी हैं, हर तरफ खेलते हैं, हर तरफ बल्ला घुमाते हैं वो भी। 300 डिग्री तो हम उनको भी बोल सकते हैं, रोहित रोहित शर्मा को भी।
पांड्या जी पर क्या बोलेंगे जो आजकल खुद ही आउट हो रहे हैं, उन पर क्या कहेंगे आप?
<laughs> पांड्या के बारे में हाँ, पिछली बार थोड़ा सा ट्रोल हो गए हैं हमारे हार्दिक पांड्या, जोश जोश में थोड़ा सा होश कई बार हाँ, थोड़ा डाउन हो जाता है आखिर का। वो एक्चुअली ना हार्दिक पांड्या थोड़ा सा मेरे साथ रह रहे हैं तो पंजाबियों वाला खून ना थोड़ा उनमें आ रहा है, वो थोड़ा जोश जोश में थोड़ा सा ना होश थोड़ा सा आउट हो जाता है, बट ठीक है आज के मैच में ऐसा नहीं होगा, अच्छे हाथ देखने को मिलेंगे आज।
मेरे को तो पांड्या की बैटिंग देख के ऐसे लगता है कि वो तो वेस्ट इंडीज से आया है।
<laughs> सही बात है, उसी की तरह हिट लगा रहा है भी बंदा वो भी। तो जगजीत, मैं ना बॉलिंग पे आ जाते हैं, हम लोग बॉलिंग पे बात करते हैं कि आपकी जो मुंबई है, आपको लग, कौन सा लगता है बॉलर जो आज आपके हिटमैन को रोक पाएंगे?
आ, मेरे ख्याल से हिटमैन को अगर रोकना है तो एक अगर हम साथ ही पार्टनर की बात करें तो युजवेंद्र चहल रॉयल चैलेंजर बेंगलोर के बाद एक अच्छा ऑप्शन है, वो अच्छा कर भी रहे हैं, अच्छा कर भी रहे हैं। साथ में डेल स्टेन, डेल स्टेन अच्छे गेंदबाज हैं। वहीं उनके अलावा बेंगलोर के पास अच्छे गेंदबाज हैं जो शायद रोक सकते हैं, मगर बट हिटमैन शर्मा जी का शर्मा जी का बेटा, जैसे हमने पहले बोला, शर्मा जी का बेटा एक बार अगर फॉर्म में आ गया ना तो उसको रोक पाना तो मतलब बहुत मुश्किल है, फिर उनको नहीं रोक सकते आप।
तो जैसे जगजीत भाई ने तो बता दिया अपना क्या है, आप क्या को क्या लगता है जो हमारे एग्रेशन कप्तान है विराट कोहली, उनको कौन रोक पाने में सफल हो सकता है, कौन सा गेंदबाज ऐसा?
मेरे को लग रहा है यॉर्कर किंग बुम बुम बुमराह जरूर करेंगे।
हाँ, बुमराह एक अच्छा विकल्प है।
उसमें
बुमराह की आप बात कर रहे हैं, लेकिन आप बुमराह के साथ साथ आप जेम्स पैटिंसन और हमारे ट्रेंट बोल्ट को बोल रहे हैं, तेज धार हथियार है हमारे पास और भी।
बिल्कुल इन स्विंग पर कहीं ना कहीं वो भी परेशान कर सकते हैं विराट कोहली को। अगर स्पिनर की बात करूं तो कृणाल पांड्या भी अच्छी विकल्प है आउट करने के लिए।
मगर आज आज हमारा एक शेर थोड़ा सा पिछले मैच में थोड़ा सा शेर हमारा एक जो है वो गेंदबाजी कर नहीं पाया था, हार्दिक पांड्या की मैं बात कर रहा हूँ, पीठ में थोड़ी हाँ
वो कहीं ना कहीं थोड़ी इंजरी से जूझ रहे हैं मेरे हिसाब से, बट कम बैक करेगा वो।
मुझे लगता है कि आज शायद जिस हिसाब से हमने आ, कुछ सोशल मीडिया पर वीडियो सुन के चेक करे हैं, हमने प्रैक्टिस कर रहे हैं, फील्ड में प्रैक्टिस कर रहे हैं, गेंदबाजी वो कर रहे हैं, हो सकता है कि शायद आज गेंदबाजी कर सकते हैं, शायद मतलब फिफ्टी फिफ्टी चांस है आज हार्दिक पांड्या के अगर करते हैं। उसके अलावा मतलब आज का मैच जीतेगा मेरे हिसाब से मुंबई, आज मेरे को पूरा चांस है मुंबई जीतेगा।
मैं ये भी दोनों से जानना चाहूंगा कि जो विनिंग टीम होगी वो टॉस जीतकर क्या ले आप दोनों के हिसाब से, पहले जगजीत से।
जितना भी हमने अभी तक देखा है, आप थोड़ा चेंजेस भी करके देख ले, मेरे ख्याल से टॉस जीत या हार मेरे हिसाब से इस जहाँ पे दुबई में इतना मैटर नहीं कर रहा है, क्योंकि अगर हमने क्योंकि अगर हम बात करें पहले गेंदबाजी करें चाहे पहले गेंदबाजी करें चाहे पहले बल्लेबाजी करें, ड्यू फैक्टर की बात करें, इतना फैक्ट कुछ कर नहीं रही है मेरे हिसाब से, क्योंकि हमने जो है वो बदलते देखे हैं, कह लें रिकॉर्ड चेंजेस होते देखे हैं हमने, हमने मौक़ों को बदलता देखा है। हम किंग्स इलेवन पंजाब का मैच कल नहीं भूल सकते हैं, किस हिसाब से लास्ट टाइम पे बैटिंग हुई है, किस तरीके से खेला गया है, तो इतना कुछ मुझे फ़र्क लगता नहीं है। बट हाँ, अगर मैं ऐसा चाहूँगा, अगर ज़रूर अगर किंग्स इलेवन, माफ़ करिएगा किंग्स इलेवन पंजाब बोलना, अगर मुंबई इंडियंस टॉस जीतता है तो मेरे हिसाब से पहले उनको गेंदबाजी करनी चाहिए, क्योंकि इनके पास, मुंबई इंडियंस के पास बैटिंग में काफ़ी ज़्यादा डेप्थ है, तो मेरे हिसाब से मुझे लगता है शायद उनको पहले जो है गेंदबाजी करनी चाहिए।
आपको क्या लगता है आज भी 200 पार जाएंगे?
आज शारजा में मैच नहीं है, आज दुबई में मैच है, तो मेरे को लग रहा है कि 200 तो नहीं, 170, 180 ज़रूर जाएंगे।
जगजीत, आपको क्या लगता है?
मुझे लगता है लगता है कि अगर चलती है गाड़ी तो मेरे हिसाब से मैं लेके चलता हूँ 180, 190 तक मैं लेके चलता हूँ। 200 तो आ, नहीं, मतलब 190 तक तो मैं लेके चलता हूँ कि 190 तक जाएगा स्कोर यहाँ पे।
तो फाइनल बता दो कि जीतेगा कौन?
तो मेरा तो मुंबई इंडियंस है भाई। <laughs>
आइडियल के साथ ही जाऊंगा।
तो जैसे कि आपने देखा कि ये खटमिठी बातें तो हमारी ऐसे ही चलनी है और चांस क्या होंगे ये तो थोड़ी देर में मैच में पता चल ही जाएगा। कल फिर हाजिर होंगे ऐसी चटपटी बातों के साथ, हमारे एक फैक्ट के साथ, हमारे दो धुलंधरों के साथ। तो देखते रहिए हमारा खास शो जिसका नाम है IPL Stroke.